कई बार दुश्मन को यह दिखाना बहुत जरूरी हो जाता है कि आपकी ताकत क्या है, नहीं तो दुश्मन आपको हल्के में लेना शुरू कर देता है। और जब आप अपनी ताकत का प्रदर्शन करते हैं तो दुश्मन को समझ में आ जाता है कि आपसे भिड़ना ठीक नहीं। जय हिंद, मैं हूं प्रथमेश रंजनी और मैं आप सभी का Defence Wallah के इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म के ऊपर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अभी कुछ ही दिनों पहले हम सभी ने एक न्यूज सुनी थी। वो न्यूज थी कि तवांग के अंदर भारतीय सेना और चाइनीज सेना के बीच एक झड़प हुई थी। इसमें भारतीय सेना के नौजवानों ने चाइनीज सेना को मार के भगा दिया था। और इस बात से ये चीज समझ में आती है कि चाइना अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा है, वो बार-बार हमें प्रोवोक करने की कोशिश करता है। ऐसे समय पर दुश्मन देश को यह दिखाना जरूरी होता है कि भारत की ताकत क्या है, और भारत ने ऐसा ही किया है। भारत ने agni-5 का एक बार फिर से सफल परीक्षण किया है और यह सफल परीक्षण पूरी रेंज के साथ किया गया है। मतलब हमने चाइना को दिखा दिया है कि बीजिंग भी अब हमारी चपेट के अंदर ही है, वो भी हमारी रेंज से बाहर नहीं है। agni-5 का जो परीक्षण किया गया उस परीक्षण के बाद ये माना जा रहा है कि भारत ने अपनी पूरी ताकत दिखा दी है कि हम क्या कर सकते हैं। देखिए, हमारी कंट्री का शुरुआत से नेचर रहा है कि हम आगे से कभी भी किसी देश पर हमला नहीं करेंगे, और अगर कोई हमें छेड़ेगा तो हम उसे छोड़ेंगे भी नहीं। ये कड़ा संदेश हमने चाइना को दे दिया है। अब agni-5 missile क्या है? भारत का सबसे बड़ा हथियार है। देखिए, इस बार जो परीक्षण किया गया है, ऐसा नहीं है कि पहली बार किया गया, लगभग 8 परीक्षण इसके पहले ही किए जा चुके हैं। ये जो परीक्षण किया गया इसमें फुल रेंज के साथ परीक्षण किया गया है और टारगेट पे जाके मिसाइल लगी है। ये जो मिसाइल है ये इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है, साथ ही साथ ये न्यूक्लियर वॉरहेड को ले जाने में सक्षम है, मतलब न्यूक्लियर कैपेबल है। इस मिसाइल के बारे में हम जानते हैं कि पूरी मिसाइल क्या है, किस तरीके का कॉन्फ़िगरेशन है। पर सबसे पहले आप इस पूरे मैप को देखिए। पूरे मैप के अंदर अग्नि के अलग-अलग वेरिएंट्स की रेंज के बारे में बताया गया है। अग्नि 2 की बात करें तो अग्नि 2 की रेंज यहां तक जा रही है, जो पूरा सर्कल आप देख रहे हैं अग्नि 2 की रेंज है। अग्नि 3 की रेंज यहां तक है, पर आप जब, जब आप agni-5 की रेंज देखते हैं में चाइना कवर हो रहा है। चाइना, रशिया काफी लंबी दूरी तक ये मिसाइल जा सकती है। इसकी जो रेंज है वो 5500 किलोमीटर है, बट चाइना ने भी ये दावा किया है और ये सभी को पता है कि इसकी रियल रेंज तकरीबन 8000 किलोमीटर तक है और ये न्यूक्लियर वॉरहेड्स को ले जाने में केपेबल है। अब ये न्यूक्लियर वॉरहेड्स क्या होते हैं इनके बारे में भी हम जानते हैं, पर सबसे पहले इस मिसाइल के स्पेसिफिकेशन के बारे में बात कर लें। इसे डिजाइन किया है डीआरडीओ ने, मतलब defence research and development organisation ने, और इसका मैन्युफैक्चर कर रही है Bharat dynamics limited. Bharat dynamics limited ने इसके डिजाइन में भी सहयोग किया था। इसकी यूनिट्स को तैयार किया जा रहा है। देखिए, इसकी मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट भी काफी ज्यादा है। ऑफ कोर्स इतनी बढ़िया मिसाइल है, इतनी बड़ी मिसाइल है, 50 करोड़ रुपीस पर यूनिट कॉस्ट इसकी आती है। और इसकी रेंज की बात की जाए, ऑपरेशनल रेंज जो आप देखेंगे वो है 5000 किलोमीटर से लेके 5500 किलोमीटर तक। बट चाइना ने भी यह दावा कर दिया है, चाइना के अलावा सभी ये जानते हैं कि इसकी जो रियल रेंज की हम बात करें, देखिए कई बार क्या होता है रियल रेंज को रिवील नहीं किया जाता है।
सिक्योरिटी रीजंस की वजह से, बट इसकी रियल रेंज जो चाइना ने भी दावा किया है और कई बार दावा किया जा रहा है कि वो 8000 किलोमीटर तक है, जो कि काफी ज्यादा है, जिसमें पूरा ही चाइना लगभग कवर हो गया है। तो ये बहुत बड़ी बात है। इसके अलावा इसकी लेंथ 17.5 मीटर है। इसके मास की हम बात करें तो 50,000 से लेके 56,000 किलोग्राम तक इसका मास है। और साथ ही साथ ये कितना न्यूक्लियर वॉरहेड ले जा सकती है, तो 1500 केजी, मतलब 1500 केजी का ये न्यूक्लियर वॉरहेड ले जा सकती है। 1500 केजी का वो सामान ले जा सकती है जो कि न्यूक्लियर कैपेबल है, पूरा न्यूक्लियर मटेरियल लेके जा सकती है। जहां पर भी ये मिसाइल टारगेट करेगी वो एरिया पूरी तरीके से तबाह हो जाएगा, बिकॉज इसके अंदर मिसाइल गाइडेड सिस्टम भी लगा हुआ है। मतलब जहां पर भी टारगेट है एग्जैक्टली वहीं पर ये मिसाइल लगती है। टारगेट अगर मूव भी कर रहा है तो 80 मीटर तक भी अगर टारगेट ने मूव किया है तो ये मिसाइल उसका पीछा करके एग्जैक्टली उस जगह पर हिट कर सकती है और इसका सफल परीक्षण कर लिया गया है। देखिए अगर आप यहां पर देखेंगे तो तीन स्टेजेस के अंदर ये मिसाइल होती है। तीन स्टेजेस के अंदर ये पहला स्टेज होता है, दूसरा स्टेज ये होता है, तीसरा स्टेज ये होता है। तीसरे स्टेज के बाद आप जो ऊपर दिख रहे हैं सबसे ऊपर यहां पर न्यूक्लियर वॉरहेड्स लगे होते हैं, मतलब वो वेपन्स लगे होते हैं जो कि न्यूक्लियर मटेरियल को ले जाने में पूरी तरीके से सक्षम होते हैं। इनके नंबर्स को भी बढ़ाया जा सकता है। इस मिसाइल में अभी चेंज किए गए हैं कुछ, इसीलिए इसका परीक्षण किया गया है। मिसाइल को लाइटर बना दिया गया है, इसकी स्पीड को बढ़ाया गया है, साथ ही साथ ये ज्यादा से ज्यादा न्यूक्लियर वॉरहेड सब ले जा सकती है। और ये जो न्यूक्लियर वॉरहेड्स होते हैं जब ये टारगेट करते हैं तो अलग-अलग टारगेट्स पे ये आसानी से हमला कर सकते हैं। ये ऐसा नहीं होगा कि एक ही जगह गिरेंगे, अलग-अलग टारगेट्स के ऊपर जाकर भी ये न्यूक्लियर वॉरहेड गिर सकते हैं और अलग-अलग जगह पर हमला कर सकते हैं। आप अगर देखेंगे कि ऑपरेशनल रेंज यहां पर दिखाया जा रहा है 5500 से लेके 8000 किलोमीटर तक, जैसा कि हमने अभी बात करी थी। ताकि रियल रिवील नहीं करते, बट स्टिल इसका जो रेंज है ये पता है कि 8000 किलोमीटर तक ये जा सकती है। इसके अलावा अगर बात करें इंजन जो है वो 3 स्टेज सॉलिड इंजन है। न्यूक्लियर वॉरहेड्स 1500 केजी के न्यूक्लियर वॉरहेड्स ये ले जा सकती है। अगर आप कंपैरिजन करेंगे यहां पर तो देखिए कंपैरिजन की बात की जाए, अग्नि फर्स्ट की जो रेंज थी वो 700 किलोमीटर तक थी। इसके बाद अग्नि सेकंड की जो रेंज थी जिसे सितंबर 15 2013 के अंदर लॉन्च किया गया था, उसकी रेंज थी 2000 किलोमीटर। अग्नि 3 की हम बात करें तो 3500 किलोमीटर और इसके बाद अग्नि 4 की अगर यहां पर बात की जाए तो इसकी रेंज थी 4000 किलोमीटर, बट agni-5 की रेंज और भी ज्यादा बढ़ गई है। देखिए ये संदेश देना कई बार जरूरी होता है सामने वाले देश को कि आप अगर बिना तरीके से, बिना किसी रीजन के आप प्रवोक करेंगे तो हमारे पास भी क्षमता है कि हम भी आपको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। तो ये पूरी न्यूज थी। इस मिसाइल को परीक्षण किया गया है अब्दुल कलाम आइलैंड जो कि उड़ीसा के अंदर है, वहां से इस मिसाइल को लॉन्च किया गया है। एग्जैक्टली फुल रेंज के साथ इसको लॉन्च किया गया, पूरी रेंज इसने कवर करी और टारगेट को हिट किया है, जो कि बहुत बड़ी बात है। देखिए इस तरीके से जब हम अपने परीक्षण करते हैं, इसका मकसद ये नहीं होता है कि किसी को डराना, इसका मकसद ये होता है कि हम अपनी रक्षा करने के लिए पूरी तरीके से सक्षम है। तो ये पूरी न्यूज थी। चलिए मैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर आपको मिलता हूं। आप सभी अपना ध्यान रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।